जै जिनेंदर दोस्तों मैं निखिल भंडारी आज आपके लिए एक प्रोड़क्ट लाया हूँ जो की है वन यू फ्लाइट केस जिसे हम वन यूनिट फ्लाइट केस भी कहते हैं तो चलिए देखते हैं वन यूनिट फ्लाइट केस यह डबल पैकिंग में फ्लाइट केस दिया जाता है अंदर आप जैसे देख रहे हैं पहले पन्ने की पैकिंग होती है उसी के उपर एक काटून रैप किया होता है जैसे ही हम इसकी पन्ने निकाल देते हैं यह कुछ इस तरह से दिखता है हम लोग इसकी फिनिशिंग की बात करते हैं इसमें बॉल कॉनर एल कॉनर और बटर फ्लाइर लॉक यह यूस किया जाता है इसे कैरी करने के लिए उपर साइड से एक हैंडल लगाया गया है जो इजी लिए आप इसे कैरी कर सकते है इसे खोलने के लिए चार बटर फ्लाइ लॉक दिये है दो सामने के लिए दो पीछे ढकन के लिए दोनों ढकन खुल जाने के बाद यह फ्लाइट केस कुछ इस तरह से दिखता है इसमें हम अभी एक यूनिट फीट करके देखते है किस तरह से फीट किया जाता है इसकी अगर फिनिशिंग देखा जाए अंदर की रबर फोम बहुत बड़िया फिनिशिंग में यह चीज बनती है इसमें यह यूनिट रतने के बाद नीचे जो केजनल लगाया होते है उसका हम लेवल पहले मिला लेते है लेवल मिलाने के बाद अब हम इसे बोल्ट से टाइट करेंगे जो कि आदा इंची बोल्ट होते है इस केस में आप वन यूनिट साइज का कोई भी डिवाइज हो, चाहे क्रॉसर हो, इक्विलाइजर हो या प्रोसेसर हो, इस केस में आप उसे इजिली फिट कर सकते है इस आधा इंची बोल्ड को हम लोग स्कुरूडरावर से टाइट कर लेते हैं अब यह केस रेडी है यूस करने के लिए, सामने से यह कुछ इस तरह से दिखाई देगा इसका फ्रेंट साइड हो गया बैक साइड से अगर आप इसे देखे और इसमें काफे अच्छी स्पेस दे गई है आपकी एक्सलर पीन आप इसी के अंदर लगा के रख सकते हैं इतनी स्पेस इसमें दी गई है अब हम लोग इसे वापिस से फिट कर लेते हैं यह ध्यान रखेगा कि बैक स्टिकर के सामने बैक का ढखनी आना चाहिए तो आपके लोग की जो फिटिंग एगे वह दम प्रॉपर आ जाएगी है सेम वैसे ही फ्रंट के सामने आप फ्रंट का ढखन लगाई है तो इसके फिटिंग प्रॉपर आ जाएगी है सो गाइस अब यह कैसे बिल्कुल रेडी हो चुकी है